गुड मॉनिंग मार्यों से गुड मॉनिंग गुड मॉनिंग आए आज हम क्लास थार्ड वालों के लिएकसे साइज 5C में आगे बढ़ने है मैस में इसके पहले कि सारी कोश्चन लग वे वहां कोई डाउट नहीं रहोगा और अगर कोई डाउट रहेगा तो आप मुस्के पर बढ़ते हैं पर दिजिट नंबर उसे 9999 लाजेस बोले तो 99 बढ़ाते ज़ितना डिजिट बोले उतना डिजिट बढ़ते जाई ठीक मार्य एंड राजेस सिर्ट नंबर नाइन इन तो लाजेस बढ़ते जाए और समालेस को यह अचिए नमबर नाइन इसको मैनस करेंगे 9,000 इस तरह बागी 20 पार्ट हो मैं कर लिए आई कोशन मां 5 गदर पड़ते हैं find the difference between the largest and smallest 4 digit number from using the digit 2570 8 digit should be used once only largest 4 digit number क्या है मैं आपको बनाना है यह जो digit दिया है 2570 इस से largest बनाएंगे तो सबसे बड़ा नमबर पहले फिर उससे चोटा फिर उससे चोटा फिर आशन और जब इस smallest बनाएंगे तो सबसे चोटा नमबर और जीरो जश्ट उसके बाद लिखे फिर दो से बड़ा नमबर इस तरह से largest हो गया अब आप difference निकालेंगे बड़े नमबर को उपर लिखेंगे छोटे नमबर को नीचे अब आप माइनस करना सिख चुके हैं एक बार हम और बता दिने माइनस कैसे करते हैं डीच नमबर चोटा इसमें यह नमबर चुके यह नमबर चुटा है यह नमबर चुटा है लेकिन कितना अंतर है तो बड़े नंबर को ऊपर लिखेंगे और छोटी नंबर को नीचे और आप प्लस माइनस करना सीख चुके हैं कैसे माइनस करते हैं जिनको आ रहे अच्छी बार जिनको ने उसका रिविजन हो जाएगा तो बागी पाट बस आपको माइनस करना है वह हो लिजेगा तो जिनके पास बुक है वह बागी पाट कोश्चन बुक से लगाएंगे बड़ जिनके पास अभी तक वुक अविलेबल नहीं हो पाया मैंने विडियो के मादम से ओमक दे रहा हूँ विडियो पाउच करके कोश्चन राइट करके कोश्चन साथ ओके मादम से देखे मादम से एकसराइज 5C में कुछ नहीं करना है सारे माइनस करना है पहला मैंने बटा दिया दूसरा तीसरा चौथा पाचवाँ छटवाँ साथोँ आठोँ आठोँ दसवाँ ग्यारवाँ इससे के साथ आज आपका इससराइज 5C कमप्लेट हो जाता है के वल माइनस करना है और आप प्लस माइनस करना सेख चुके है अब हम कल नेक्स अंपर मैंस आपसे जब भी मिलेंगे इकसराइज 5D स्टार्ट करेंगे advance homework दे रहे हैं plus minus करना है आप सीख चुके हैं कैसे करेंगे बताएंगे advance homework करिएगा करने कोशिस करेंगे आएगा तो ठीक है नहीं हैगा तो कोई बात नहीं next time पे में आपसे जब भी मिलेंगे exercise 5D और exercise 5C में बाकी पार्ट जो मैंने छोड़ दिया same to same इसी तरह आपको subtraction करना है minus करना है करेंगा करने कर लेंगे जिनके पास book है वो बाकी पार्ट question book से लगाएंगे बड़ जिनके पास अभी तक book available नहीं हुपाया मैंने वीडियो के माध्यम से ओमक दे दिया हूँ वीडियो पाउच करके question write करके question साथ और कोई भी question directly solve नहीं करें पहले question write करके question तो इसी साथ आपका exercise 5C complete हो जता है और next time पर हम आपसे जब भी मिलेंगे exercise 5D स्टार्ट करेंगे good morning, wish you always, see you tomorrow with next exercise 5D and once again join